हेलो बच्चों कैसे हो आप आज हम कक्षा चार समाजिग्यान की वर्कसीट हल करेंगे पाठ जित्वे उपविशय गर्मी ग्रीश जित्वे तो चलिए वर्कसीट हल करते हैं प्रश्न एक रिक्त स्थान भरिये पसीना भीष्न तापमान बड़े चोटी आम ये सभी सब्द लिखे वे हैं आपको खलिस्थान में सही सब्द को चुनकर लिखना है पहला मार्च के मद्धे से डैस बढ़ना सुरू हो जाता है तो यहां हम लिखेंगे तापमान दूसरा अप्रेल मई तथा जून में डैस गर्मी हो जाती है तो यहां हम लिखेंगे भीस्न तीसरा गर्मी में शरीर से बहुत डैस आने लगता है तो यहां हम लिखेंगे पसीना चलिए आगे बढ़ते हैं चोथा ग्रीस्न रितू में दिन डैस और राते डैस होती है तो यहां पहले लिखेंगे बढ़े और बार में छोटी ग्रीस्न रितू में दिन बढ़े और राते छोटी होती है पाँचवा गर्मी में सबसे अधिक मिलने वाला फल डैस है तो यहां हम लिखेंगे आम, गर्मी में सबसे अधिक मिलने वाला फल आम है, चले अगला प्रेशन करते हैं, प्रेशन दो, सही गलत का निसान लगाईए, पहला, ग्रीस मरितु में कभी कभी धूल भरी आंधियां चलती हैं, तो यहां हम सही का निसान लगाएंगे, दूसरा, गर्मी से बचने के लिए लोग पहाडी छेतरों में गूमने के लिए जाते हैं, सही, तो यहां सही का निसान लगाएंगे, चले आगे बढ़ते हैं, तीसरा, मैजून के महिने में अधिक गर्मी नहीं पड़ती है, तो यह गलत है, यहां गलत का निसान लगाएंगे, पूल से छुट्टियां भी इनी महीनों में की जाती हैं चोथा उंचे पहाड़ी छेत्रों में तापमान कम रहता है तो यह कथन सही है पहाड़ी छेत्रों में तापमान कम रहता है जिसकी वज़ा से लोग गर्मियों में वहां जाना पसंद करते हैं पाँचवा, गर्मी से बचने के लिए लोग आम, तरबूज, नीमबू, बेल के सरबत का प्रियोग करते हैं तो यह कथन सही है, यहां सही का निसान लगाएंगे छटा, गर्मी में पसीना जल्दी नहीं सूखता है यह कथन सही है, यहां सही का निसान लगाएंगे चलिए अगला प्रेशन करते हैं प्रेशन तीन आज का अधिक्तम एवं नियूनतम तापमान लिखिए तो बच्चो इसका उत्तर आप स्वैम लिखेंगे आपके सुईधा के लिए मैं यहां लिख रहा हूँ अधिक्तम तापमान 33 डिगरी सेलसियस और नियूनतम तापमान 25 डिगरी सेलसियस चलिए अगला प्रेशन करते हैं प्रेशन चार लू किसे कहते हैं लू भारत के किस छेतर में चलती है इसका उत्तर लिखेंगे दिन के समय तेज चलने वाली सुष्क एवं अधिक गर्म करी मैदानी छेतर में चलती है प्रेशन पांच ग्रीश म्रितू के फलों की सूची बनाईए तो यहां हम लिख सकते हैं आम तरबूज खरबूजा फाल से बेल पत्र इत्यादिन बच्चों इन फलों के अलावा भी अगर आपको लगता है अन्य फल लिखा जा सकता है तो आ अगला प्रेशन करते हैं प्रेशन छे गर्मी में मिलने वाले किनी दो फलों का चित्र बना कर रंग भरिये तो बच्चों यह कारें आप स्वैम करेंगे किनी दो फलों के चित्र आप यहां बना सकते हैं आपके सुईदा के लिए मैंने यहां कुछ फलों के चित्र लगा द तो बच्चो ये वर्क्षी कहां कम्प्लीट होती है अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें अन्य विशियो पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल नौलेज किंडम थैंक यू किपे बने हमार चैनल ना भूले यह वीडियो जाम